नमस्ते दोस्तों, मैं वर्षा भावसार Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए नमकीन jira biscuits की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे घर पे बनाना बहुत ही आसान है। और इन बिस्किट्स को बनाने के लिए ना ही हम यहाँ पर ओवन का यूज़ करने वाले हैं, ना ही माइक्रोवेव का, और ना हम इसमें बेकिंग सोडा डालेंगे और ना ही बेकिंग पाउडर डालेंगे। आप देख सकते हैं बहुत ही खस्ता और बहुत ही स्वादिष्ट बिस्किट है ये। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने गैस पे कढ़ाई रखी है, इसके अंदर हम ये जाली स्टैंड रख देते हैं, क्योंकि ये जो बिस्किट्स हैं हम कढ़ाई में बना रहे हैं। इसे कवर कवर कर देती हूँ थाली से और 10 मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे। अब मैंने यहाँ पर एक मिक्सिंग बाउल लिया है, इसके अंदर मैंने आधा कप देसी घी डाला है। आप चाहे तो बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ मैं यहाँ पर डालूंगी थ्री टेबल स्पून पिसी हुई चीनी। तो चीनी डाल के इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके हम इसे कुछ देर फेंटेंगे, यानी तीन से चार मिनट के लिए हम इसे फेंटेंगे। तो इस तरह से चलाते हुए आप इसे फेंटिए और तब तक फेंटिए जब तक जो इसका टेक्सचर है थोड़ा सा क्रीमी सा नहीं हो जाता और इसका कलर थोड़ा सा लाइट सा नहीं हो जाता। तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल क्रीमी सा हो चुका है। तो अब हम इसमें मैदा डालेंगे। तो मैं यहाँ पर एक कप और एक चौथाई कप मैदा डाल रही हूँ, यानी टोटल सवा कप मैदे का यूज़ किया है। इसी के साथ मैं यहाँ पर डाल रही हूँ थ्री टेबल स्पून कोकोनट पाउडर, यानी नारियल का बूरा, थोड़ा सा मैंने बचा लिया है। और इसी के साथ मैं यहाँ पर दो चम्मच तिल डाल रही हूँ। और अब हम इसमें डालेंगे नमक। तो मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा नमक, लेकिन अगर आप यहाँ पर सॉल्टेड बटर का यूज़ कर रहे हैं तो नमक आप यहाँ पर थोड़ा सा कम ही लीजिए। तो ये जो बिस्किट्स होते हैं थोड़े से मीठे होते हैं, थोड़े से नमकीन होते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इसका डो लगा के तैयार कर लेंगे। तो इसका डो लगाने के लिए ना हमें यहाँ पर पानी का यूज़ करना है और ना ही दूध डालना है। बस इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके और इसका डो लगा लेंगे। तो ये देखिए हाथों से इस तरह से हम इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं और इसका डो लगा लेंगे। तो ये देखिए सभी चीज़ें यहाँ पर अच्छे से मिक्स हो चुकी है और इसका मैंने यहाँ पर डो लगा के तैयार कर लिया है। तो अब मैंने इसकी एक बड़ी सी बॉल बना ली है और अब हम इसे बेल लेते हैं। तो इस तरह से बेलन से हम इसे बेलेंगे। तो ये देखिए इसकी जो शेप है मैंने यहाँ पर चौकुट बना के तैयार कर ली है, ताकि जब हम ये बिस्किट काटें तो वेस्ट बिल्कुल भी ना हो। और अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा दूध लगा देते हैं। तो दूध लगाने से ये होता है कि इनमें थोड़ी सी शाइनिंग भी आ जाती है और थोड़ा सा इसका कलर भी अच्छा हो जाता है। तो थोड़ा सा इस तरह से हम दूध सभी तरफ लगा देंगे और इसके ऊपर मैं थोड़ी सी तिल डाल देती हूँ। साथ ही मैं यहाँ पर डालूंगी थोड़ा सा नारियल का बूरा।
और अब मैं यहाँ पर जीरा डाल रही हूँ। आप जीरे की जगह यहाँ पर अजवाइन का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा ही जीरा डाल रही हूँ क्योंकि जीरा मुझे बिस्किट्स में बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो सभी तरफ़ फैला देते हैं इस तरह से और हल्के हाथों से एक बार इसे प्रेस कर देंगे इस तरह से ताकि जीरा और तिल इस पर अच्छे से चिपक जाए। और अब हम इसे कट करेंगे। तो एक चाकू ले लेते हैं और चाकू से इस तरह से हम इसे काट लेते हैं। तो वैसे तो आप इसकी शेप कोई सी भी बना सकते हैं, अपनी मनपसंद आप कोई सी भी शेप में इसे कट कर सकते हैं। अगर आपके पास कुकीज़ कटर हो तो आप उससे भी इसकी कटिंग कर सकते हैं। तो इस तरफ़ से भी मैं इस तरह से काट लेती हूँ। तो अब मैं आपको निकाल के बताती हूँ एक। ये देखिए इस तरह से। तो अब मैंने यहाँ पर एक ट्रे ली है। ट्रे के ऊपर मैंने बटर पेपर लगा दिया है और इसे थोड़ा सा घी लगा के ग्रीस कर दिया है और बटर पेपर के ऊपर मैंने ये सारे बिस्किट्स रख दिए हैं। और अब हम इसे रख देते हैं इस कढ़ाई में। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे और पंद्रह मिनट के लिए हम इसे इसी तरह से बेक होने देंगे। तो हम इसे कवर कर देते हैं। तो पंद्रह मिनट के बाद हम चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा सा कलर आ चुका है और ये बिस्किट बनकर बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। बनाना बहुत ही आसान है। तो गैस का फ्लेम ऑफ़ कर लेते हैं और इसे बाहर निकाल लेते हैं। तो बहुत ही खस्ता, बहुत ही टेस्टी यहाँ पर jira biscuits बनकर बिल्कुल तैयार है। आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिए और अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर से कीजिए। तो इसी तरह से मैं सभी निकाल लेती हूँ और आप इसे एयर टाइट कंटेनर में भर के महीने भर तक स्टोर करके रख भी सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। तो देखिए सभी मैंने इसी तरह से निकाल लिए हैं।